नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का संस्कृति PCS यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। जैसे कि आप सभी को पता है कि संस्कृति PCS यूट्यूब चैनल पे फिलहाल हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कशन का प्रोग्राम चला रहे हैं और अब तक हम लोग MPPCS की सीरीज़ में इतिहास तथा कला और संस्कृति से 2021 तक के प्रश्नों पर चर्चा कर चुके हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग वर्ष 2020 की परीक्षा में इतिहास तथा कला और संस्कृति के पूछे गए प्रश्नों को देखेंगे और देखेंगे किस प्रकार से आयोग अपने लिए अलग अलग सेक्टर को चुन रहा है और वहाँ से किस प्रकार के प्रश्नों को पूछ रहा है। बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है अपने आप में और संभावनाएं रहती हैं पीसीएस परीक्षा में कि प्रश्नों को रिपीट रूप में भी देखा जाएगा। तो चलते हैं आगे और देखते हैं कि आज का जो हमारा पहला प्रश्न है वह किस प्रकार से है और क्या बात उसमें पूछी गई है। तो देखिए, इस परीक्षा में पूछा गया जो पहला प्रश्न था इतिहास तथा कला और संस्कृति खंड से, उसमें कहा गया था नौवीं शताब्दी के मध्य में भारतीय राष्ट्रवाद भ्रूणावस्था में था। 19वीं शताब्दी के मध्य में भारतीय राष्ट्रवाद भ्रूणावस्था में था। इस तथ्य को मानने वाले इतिहासकार का नाम बताना है आपने। Indian nationalism in the middle of the nineteenth century was in embryonic stage, was a historian with regard to the fact. ठीक है, अब आपको ये बात बतानी है कि भाई कौन मानता था ये स्थिति है। हमारे पास में चार ऑप्शन है और चार ऑप्शन में हर जगह हम देख रहे हैं कि दो दो नाम देखने को मिल रहे हैं। पहला ऑप्शन कह रहा है डॉक्टर आर सी मजूमदार और डॉक्टर एस एन सेन। दूसरे में कह रहा है सर जेम्स आउटरम और W Taylor, T R Holmes और L E R Rees, sir John Lawrence और सीले। चार हमारे पास में अलग अलग विकल्प हैं। देखो, इस विकल्प का जो सही उत्तर है वह है डॉक्टर आर सी मजूमदार और डॉक्टर एस एन सेन। ये दोनों ही खास व्यक्ति थे जो मानते हैं कि भाई 19वीं शताब्दी के मध्य में, 19वीं शताब्दी का मध्य कब, ये लोग बात कर रहे हैं लगभग 1850 के आसपास की। और 1850 के आसपास की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी को पता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, बेहद महत्वपूर्ण बात है ये। तो उस दौरान बता रहे हैं कि भारतीय राष्ट्रवाद की स्थिति क्या थी, तो कह रहे हैं भ्रूणावस्था में था, यानी कि अभी गर्भ में है, बाहर नहीं आया, देखा नहीं जा सकता। यानी कि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति रही ना, ये क्रांति अपने आप में बहुत अधिक परिपक्व नहीं थी, योजनाबद्ध नहीं थी, चीज़ों को अच्छे से जाना समझा नहीं गया था, बस कुछ विद्रोह हुआ और विद्रोह होने के बाद उसको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नाम दे दिया गया। जबकि ना तो इसमें कोई योजना थी, ना ही इसमें कुछ व्यवस्था थी और ना ही एक अच्छा खासा तालमेल देखा गया, कुछ भी नहीं देखा गया था। बस परिस्थितियां इस प्रकार की हो गई थी कि विद्रोह करने पर मजबूर हो गए थे लोग। चाहे हम लोग देखें सैनिकों की स्थिति, उनकी अपनी मांगे थी, अपनी अलग आकांक्षाएं थी, अपनी अलग स्थितियां थी, इसलिए उन्होंने विरोध किया।
अगर हम देखें किसानों की स्थिति तो उनकी अपनी अलग मांगे थी, इसलिए उन्होंने विद्रोह किया। इसके अलावा अगर हम लोग देखते हैं सामान्य वर्ग की स्थिति तो उन्होंने अलग रूप में विद्रोह किया, अलग मांगों से विद्रोह किया। इस दौरान एक खास बात आप लोगों ने नोटिस की होगी कि जो वर्तमान समय में खास तौर पर शिक्षित वर्ग था उसने विद्रोह नहीं किया था, वह शामिल नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि इस समय माना रहे थे वो लोग कि भारत के विकास के लिए अंग्रेजों का रहना जरूरी है, ये भी खास बात थी। तो इस जब चीज़ों को जान समझ रहे थे अलग अलग इतिहास का, तो डॉक्टर आर सी मजूमदार और डॉक्टर एस एन सेन कह रहे थे कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारतीय राष्ट्रवाद भ्रूणावस्था में था, और वास्तव में सच्चाई भी है। असल रूप जो होता है राष्ट्रवाद का हम लोग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद ही देखते हैं और तब पता लगता है कि हाँ चीज़ें किस प्रकार से उभर रही हैं, बदल रही हैं। कांग्रेस की स्थापना भी होती है और उसके बाद में हम लोग अलग अलग रूपों में देखते हैं कि भारतीय व्यवस्था चल रही होती है। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर ए। इससे अलावा कुछ एक्सप्लेनेशन आप लोग के सामने, और वहीं बढ़ते हैं हम लोग आगे और देखते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है। अठारह सौ सत्तावन में लंदन से प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र टाइम्स, इसके संवाददाता कौन थे जिन्होंने लिखा था उत्तरी भारत में गोरे आदमी की गाड़ी को कोई भी मित्रतापूर्ण दृष्टि से नहीं देखता था। Who was the correspondent of the newspaper Times, published from London in 1857, wrote that nobody in the North India looks at white man's car with friendly view. तो देखिए यहाँ पर हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, W H Russell, Robert Peel, Gladstone और पामस्टन। इस प्रश्न के उत्तर की बात करें तो देखिए रसल साहब हैं, रसल साहब से जुड़ी हुई है ये पूरी की पूरी न्यूज़, क्योंकि सर विलियम हावर्ड रसल जो थे ये द टाइम्स समाचार पत्र के मुख्य रिपोर्टर थे, संवाददाता थे और एक प्रकार से ये आयरिश रिपोर्टर हुआ करते थे। इन्होंने अपने इस पूरे कार्यकाल के दौरान हम देखते हैं कि अलग-अलग जगह युद्धों की स्थिति, अलग-अलग जगह विद्रोहों की स्थिति, अलग-अलग जगह नागरिकों की स्थिति को ये लोग लिखते रहते थे अपने समाचार पत्र के अंदर। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान भी इन्होंने चीज़ों को जाना समझा कि भारत में क्या स्थिति बनी हुई है। तो भारत की स्थिति को समझते हुए इन्होंने भारतीय लोगों की मनोदशा बताई, और जब कोई व्यक्ति शोषित है, पीड़ित है, दबा हुआ है, उसको खुली हवा में सांस लेने नहीं मिल रहा है, तो उस दौरान कैसे ही वो अपने सरकार से, अपने प्रशासन से खुश हो सकता है? क्या संभव है ये? बिल्कुल नहीं। हर एक वर्ग इस समय हम देख रहे थे कि परेशान था अंग्रेजों की नीतियों से, और उन्हीं नीतियों की वजह से देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो इसी वजह से उस समय के लिए इन्होंने कहा था कि उत्तरी भारत में अगर आप जाएं तो ऐसा कोई व्यक्ति आपको नहीं मिलेगा जो गोरे व्यक्ति की कार को देख करके मित्रतापूर्ण दृष्टि रखेगा, ऐसा नहीं संभव है। हालांकि इसको पूरी तरह से हम लोग एक्सेप्ट भी नहीं कर सकते, क्योंकि अगर हम उत्तरी भारत के भी कुछ खास वर्गों की बात करें, जैसे शिक्षित वर्ग हो गया, जमींदार वर्ग हो गया, तो ये लोग तो काफ़ी अधिक खुश थे अंग्रेज़ों से, उनकी नीतियों को पसंद करते थे। इस समय जमींदारों को तो खासा लाभ रहता ही था।
पर पूरी तरह स्वीकार्य नहीं है, बट इन्होंने कथन कहा है तो इस वजह से यह प्रश्न बना है और प्रश्न का उत्तर बन गया है ए, यानी कि डब्ल्यू एच रसल साहब, पूरा नाम सर विलियम हावर्ड रसल। ठीक, आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न देखते हैं क्या कह रहा है। इससे जुड़ा हुआ एक्सप्लेनेशन आप लोग के सामने है ये रहा। हमारा जो अगला प्रश्न है उसमें कहा गया है कि भारत की आत्मनिर्भर समाज व्यवस्था का वर्णन करते हुए किसने कहा कि भारत की ग्राम व्यवस्था में छोटे छोटे गणराज्य हैं। Who speaks of India's self-resilient social system? The rural system in India is a tiny republic. किसने कही ये बात? चार्ल्स मेटकॉफ ने कही, या बर्क ने कही, या मिल ने कही, या कनिंघम ने कही? कौन है साहब? तो देखिए इस प्रश्न का सही उत्तर है चार्ल्स मेटकॉफ। वर्ष 1830 के समय यह भारत के गवर्नर जनरल थे। ये भारत की स्थिति को देख रहे थे, जान रहे थे, समझ रहे थे। जिस समय यह भारत के ग्रामीण क्षेत्र में पहुंचे तो उन्होंने ग्रामीण क्षेत्र में पहुंचकर यह अनुभव किया कि ये लोग अपने आप में आत्मनिर्भर हैं, अपने निर्णय लेने में सक्षम हैं, अपनी चीज़ों के आदान प्रदान में सक्षम हैं और आपस में मिलजुल कर रह करके जीवन बिताने में सक्षम हैं। इन्हें बाहर से किसी भी प्रकार की सहायता की, किसी संबंध की कोई आवश्यकता नहीं, सब कुछ ये खुद कर लेते हैं और आवश्यकताएं बहुत अधिक नहीं थी इनकी, इसी वजह से ये छोटे से गाँव में रह करके चीज़ों को संभाल लिया करते थे। तो जब चार्ल्स मेटकॉफ ने चीज़ों को देखा, जाना, समझा, हालांकि जिन लोगों के बारे में, ग्रामीण क्षेत्र के लोगों की बात कर रहे हैं, 1830 में बात कर रहे हैं, मुझे नहीं लगता पूरी तरह से लोग उस समय समझ पाएंगे कि गणतंत्र का अर्थ क्या है। जो ग्रामीण क्षेत्र में रहा करते थे उनको नहीं पता था, लेकिन उनके बारे में फिर भी इस व्यक्ति ने कह दिया कि यह एक छोटा गणतंत्र है अपने आप में, और भारत में ऐसे छोटे गणतंत्र बने हुए हैं अलग अलग गाँव के लिए। ये बात इसने प्रस्तुत की थी, अलग अलग ग्रामों के लिए प्रस्तुत की थी। ठीक है, तो अपनी दृष्टि, जिस प्रकार की दृष्टि रखोगे उस प्रकार की चीज़ें दिखाई देंगी। इसीलिए तो कहते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत पाई तिन वैसी। तो इसने चीज़ों को जाना समझा हुआ था, जब गाँवों को देखा तो व्यवस्था समझी और नाम दे दिया छोटे छोटे गणराज्य हैं भारत में। तो प्रश्न का सही उत्तर ए, और ए के साथ हम लोग चलेंगे आगे और देखेंगे हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है। भारतीय रियासतों के शासकों के विशेष अधिकारों और प्रिवी पर्स की समाप्ति कब की गई? When was the special rights and privy purse enjoyed by the Indian princely states abolished? देखो, जब वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की स्वतंत्रता हुई और रजवाड़ों को यह अधिकार दे दिया गया कि आपकी इच्छा है, चाहो स्वतंत्र रह लो, चाहो पाकिस्तान में मिल जाओ, चाहो भारत में मिल जाओ, आपकी अपनी मर्जी है जी। अब इस दौरान भारत की तरफ से मुख्य प्रतिनिधित्व जो किया गया था वह किया गया था हमारे लौह पुरुष यानी कि सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा। सरदार वल्लभ भाई पटेल अलग अलग रियासतों के जो प्रमुख थे उनसे आके बातचीत किया करते थे, उनसे कहते थे कि भारत में मिलो, ज़रूरी है, आपकी जनता के अधिकार सुरक्षित रहेंगे, आपको एक अच्छी खासी लोकतांत्रिक व्यवस्था मिलेगी, हर एक चीज़ बहुत अच्छी चलेगी, आप विश्वास कीजिए। लेकिन भारत में जुड़ने के लिए ज़रूरी है कि आपको एक दस्तावेज साइन करना होगा और उस दस्तावेज का नाम था इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन यानी कि विलय पत्र। इन्होंने कहा, सबने अपनी अपनी बातें रखी। उन्होंने कहा कि देखो आप आओगे, आपके नागरिकों को अच्छी व्यवस्था मिलेगी, एक अच्छा भविष्य होगा आपके क्षेत्र का, कोई इसमें दो राय नहीं है।
जितने भी राजा महाराजा थे उन्होंने सारी बात सुनी, जानी, समझी, एक्सेप्ट किया। लेकिन उस सब के बावजूद उनके मन में एक खास प्रश्न था। उन्होंने कहा कि देखो, आप तो स्थापित कर रहे हो एक लोकतंत्र, लोकतांत्रिक व्यवस्था होगी। लोकतांत्रिक व्यवस्था में अगर हम लोग हेड देखेंगे तो कौन रहेगा आपके यहाँ? उन्होंने बताया कि हमारे संविधान के अनुरूप राष्ट्रपति रहेगा, लेकिन शक्तियाँ हमारी प्रधानमंत्री या कैबिनेट के पास रहेगी सारे कार्य करने की, लेकिन प्रमुख जो रहेगा राष्ट्रपति रहेगा, सारे नाम उस सारे काम उसके नाम से होंगे। चलिए जी, ये बात ठीक है। अब यहाँ पर राजा महाराजा थे, उन्होंने सरदार वल्लभ भाई पटेल से पूछा कि चलिए सब कुछ तो ठीक है, पर आप ये बताओ, हम तो भाई रियासत के महाराज हैं, अगर हम आपके देश में मिल जाएंगे तो हम भी सामान्य नागरिक हो जाएंगे। अब हम बेवकूफ़ थोड़ी हैं कि आपके साथ मिलें, अपने अधिकारों को, अपने राजपाट को, अपने वैभव को छोड़ करके सामान्य नागरिक की तरह जीवन बिताएं। ये सब चीज़ें तो बेकार है, ऐसे तो अच्छा हम राजपाट चलाते रहें अपना अलग रह करके, ज़रूरत क्या है भारत में मिलने की। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने सोचा कि भाई बात तो बिल्कुल ठीक है, आप राजपाट में रह रहे हैं, यश है, वैभव है, कीर्ति बनी हुई है आपकी, तो आपके लिए क्या किया जाना चाहिए। तो इस दौरान एक खास चीज़ उन्होंने प्रयोग की, वह थी प्रीवी पर्स। कुछ विशेष अधिकार दिए रजवाड़ों को, कहा कि आपके लिए कुछ खर्च हर महीने भारत सरकार देगी, आपकी व्यवस्था बनाए रखी जाएगी, जितने भी समय तक संभव हो सकेगा चीज़ों को मेंटेन रखा जाएगा। यानी कि भारत में एक सामान्य नागरिक होने के बावजूद कुछ विशेष अधिकार आपको मिलेंगे क्योंकि आप इस रियासत के अंदर महाराज हैं या निज़ाम हैं। तो चीज़ों को उस रूप में एक्सेप्ट कर लिया गया, इन्होंने विलय कर लिया भारत में, भारत में विलय करने का व्यवस्था चलती रही। उसके बाद भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री आई इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी ने चीज़ों को जाना समझा तो उनको लगा कि ये क्या ज़रूरत है प्रीवी पर्स देने की, समान व्यवस्था है, लोकतंत्र है, चलो उन्नीस सौ सैंतालीस में परिस्थितियां जो थी सो थी, उस समय कर लिया, पर अब इसकी ज़रूरत नहीं है। और जो उस समय महाराज था उसकी तो स्थिति अब खत्म है। आप देखिए ना, सैंतालीस से हम लोग आगे बढ़ते हैं तो एक समय होगा, कुछ समय के बाद महाराज जी चले जाएंगे, स्वर्गवास हो जाएगा उनका। तो उन्होंने कहा जो वास्तविक महाराज थे तो चले भी गए, जिन्होंने दस्तावेज पर साइन किए थे। अब यह है कि उनकी पीढ़ी पीढ़ी आगे बढ़ रही है। अब ऐसे किस प्रकार और कितने समय तक हम उनके उत्तराधिकारियों को, संतानों को हम लोग देते रहेंगे इस प्रकार से भत्ता और प्रीवी पर्स, और भारत का कोष उनको प्रदान करेंगे, जबकि सबके लिए है ये। ये विशेष अधिकार नहीं मिलना चाहिए, सब लोग समान होने चाहिए। तो इसी वजह से वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में यह निर्णय लिया गया कि प्रीवी पर्स जैसी व्यवस्था जो चल रही है देश में समाप्त कर दिया जाएगा और किसी के पास भी विशेष अधिकार नहीं होंगे, प्रीवी पर्स नहीं दिया जाएगा, कोष से आपको कोई धन नहीं दिया जाएगा जिससे आपका वैभव कीर्ति बनी रहे। इस प्रकार की व्यवस्था सुनिश्चित की गई थी प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के द्वारा। हालांकि एक प्रकार से था तो ये अंग्रेज़ों की, चाहे हम लोग बात करें सहायक संधि, बात करें डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की तरह, लेकिन फिर भी चीज़ें ठीक है लोकतंत्र की स्थापना के लिए और भारत के निर्माण के लिए ज़रूरी थी एक प्रकार से। ठीक है, तो प्रश्न का उत्तर डी। इसी के साथ हम लोग चलते हैं आगे और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है।
चचनामा के अनुसार छठवीं और सातवीं शताब्दी में सिंधु देश की राजधानी क्या थी? According to Chachnama, what was the capital of the Indus country in the sixth and seventh century? तो देखिए चार ऑप्शन है हमारे पास में, देवल, लोधवा, अरोड़, बारमेड़। अब इनमें से जो सही उत्तर है वह है सी, अरोड़। चचनामा लिखी गई थी अली अहमद के द्वारा, एक महत्वपूर्ण कुछ पुस्तक है और इस पुस्तक में चच राजवंश तथा अरबों और सिंध विजय का वर्णन खासतौर पे किया गया है। और इन सभी चीज़ों के उल्लेख के बीच आपको यह देखने को मिलेगा कि भाई जिस समय सिंधु देश की बात होगी तो सिंधु देश की राजधानी बताई जाएगी यहाँ पर अरोड़। यह भी ध्यान रखिएगा कि सिंधु जो देश होगा यह आधुनिक पाकिस्तान वाला क्षेत्र वर्तमान में है, जो हम लोग चीज़ों को समझ रहे हैं इस रूप में। तो सिंधु देश की राजधानी अरोड़ थी, चचनामा के अनुसार छठवीं और सातवीं शताब्दी के समय की यह बात कर रहे हैं। चीज़ें क्लियर हैं तो प्रश्न का सही उत्तर सी। इस प्रकार के अनेक प्रश्न और आप लोग तैयार कर सकते हैं परीक्षा की दृष्टि से। हम लोग चलते हैं, हमारा अगला प्रश्न देखते हैं। मुगल कालीन ग्रंथ मासीर ए आलमगीर किसकी रचना है? Who was the creator of Mughal text Masir Alamgir? देखो यहाँ पर आपको नाम पढ़ते हुए एक खास चीज देखने को मिलेगी कि आलमगीर की बात कर रहे हैं। आलमगीर कौन? औरंगजेब ने उपाधि धारण की थी आलमगीर की। तो बात यहाँ पर जो हो रही है इस ग्रंथ के अंदर वो खास तौर पे औरंगजेब की बात हो रही है। इसके साथ ही आपको यह भी ध्यान रखना है कि चार ऑप्शन दिए गए हैं और पूछा गया है कि ग्रंथ की रचना किसने की। साकी मुस्तैद खां, हातिम खां, काजिम शिराजी और खफी खां। ये चार ऑप्शन हमारे पास में है। तो देखिए इस प्रश्न का सही उत्तर है साकी मुस्तैद खां। इनके द्वारा ही यह जो पुस्तक है वह लिखी गई थी। औरंगजेब के शासनकाल का वर्णन किया गया था। औरंगजेब के काल की अनेक बातें इसमें प्रस्तुत की गई हैं। हालांकि जिस समय यह किताब लिख दी गई थी काफ़ी समय तक अपने रूप में बनी रही। बाद में बात आती है इसको प्रकाशित करने की, तो इसके प्रकाशन का जिम्मा लेता है Royal Asiatic Society of Bengal और वह फिर अपने ऊपर चीज़ों को रखते हुए खुद जिम्मेदारी लेते हुए इस पुस्तक का, इस ग्रंथ का प्रकाशन करवाता है। तो प्रश्न का सही उत्तर ए साकी मुस्तैद खां के द्वारा लिखी गई है मासीर ए आलमगीर, जो औरंगजेब के काल से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं। कह रहा है हमारा मध्यकालीन भारतीय इतिहास में पनही तथा उपनाह का उल्लेख किस संदर्भ में मिलता है? ऐसे प्रश्न पहले भी पूछे गए हैं, अनेक जगह पर पूछे गए हैं और ऐसी छोटी छोटी चीज़ें पीसीएस परीक्षा में खासतौर पर पूछ ली जाती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। In what context does Panahi and Upnaha mentioned in the medieval Indian history? ये वस्त्र हैं, ये आभूषण है, ये आवास है या फिर ये जूता है। तो देखिए मध्यकालीन इतिहास में जूतों के लिए प्रयुक्त किया जाता है पनही, पैरों में पहना जाने वाला या उपनाह। ठीक है, तो प्रश्न का सही उत्तर रहेगा डी। इसी के साथ चलते हैं आगे, हमारा अगला प्रश्न देख लेते हैं। कह रहा है आदि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? Who founded the Adi Brahma Samaj? Debendranath Tagore, Keshav Chandra Sen, Raja Rammohan Roy और रविंद्रनाथ टैगोर।
अब देखिए स्थिति यह है कि ब्रह्म समाज का जो विखंडन है यह हो जाता है अठारह सौ पैंसठ में। ब्रह्म समाज तो हम लोग जनरली पढ़ते ही रहते हैं, लेकिन इसका विखंडन होता है अठारह सौ पैंसठ में। अलग अलग मत के आधार पर अलग अलग लोग सोचते हैं कि हम इसमें से अब तोड़ करके ब्रह्म समाज बनाएंगे, लेकिन वह ब्रह्म समाज अलग मूल्यों पर आधारित होगा, उसके आदर्श अलग होंगे, सिद्धांत अलग होंगे। तो आगे आते हैं देवेंद्र नाथ टैगोर साहब, और देवेंद्र नाथ टैगोर साहब आगे बढ़ते हुए स्थापित करते हैं आदि ब्रह्म समाज। याद रखना है आपको। हालांकि केशव चंद्र सेन जो है यह भी पीछे नहीं रहते, केशव चंद्र सेन भी आगे आते हैं अपने ग्रुप को लेकर के। जो लोग इनमें आस्था रखते हैं, इनमें विश्वास रखते हैं, उनके लिए भी यह एक और ब्रह्म समाज बनाते हैं, लेकिन यह नाम देते हैं भारतवर्षीय ब्रह्म समाज। तो इस प्रकार ब्रह्म समाज टूटता है, अलग अलग ब्रह्म समाज आते हैं। आदि ब्रह्म समाज, भारतवर्षीय ब्रह्म समाज, आदि ब्रह्म समाज देवेंद्र नाथ टैगोर, और वहीं भारतवर्षीय ब्रह्म समाज आचार्य केशव चंद्र सेन। लेकिन हमारे प्रश्न का सही उत्तर है ए। ठीक, तो बाकी इस प्रकार की अनेक वीडियो आप लोग के लिए लाई जाती रहेंगी और हम लोग ऐसे ही वर्ष दर वर्ष के प्रश्नों पर चर्चा करते रहेंगे। देखेंगे कौन-कौन से सेक्टर से चीज़ें पूछी गई, जानी गई, समझी गई और उनसे जुड़ी हुई महत्वपूर्ण बातें आप लोग को ऐसे ही बताई जाती रहेंगी। हालांकि चीज़ें पसंद आ रही है तो बाकी साथियों तक ज़रूर शेयर करें, वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाइएगा। Thank you so much.